आज के इस video में मैं आपको एक ऐसे water filter के बारे में बताऊंगा जिसे आप घर में बना सकते हैं, बहुत ही आसानी से बन जाएगा और वो जो है लॉन्ग लाइफ है और वो जो है समझ लीजिए बहुत ही अच्छा पानी को फ़िल्टर करेगा और आप उसे आराम से रिपेयर भी कर सकते हैं। वो जो है सस्ता भी पड़ेगा, Cheap & best है। तो वो जो है water filter आप खुद बनाइए और अपने घर में लगाइए। बाज़ार वाले water filter जो मिलते हैं वो महंगे भी पड़ते हैं और उनकी कॉटेज जल्दी ख़त्म हो जाती है। तो इस video को पूरा ध्यान से देखिएगा ताकि आप जो है पूरा समझ सकें और अपने घर में cheap and best water filter बना सकें। मैं Rajendra Singh और आप देख रहे हैं चैनल Knowledge Aur Gyaan. मैंने चेक करने के लिए ऐसे ही एक water filter आज से दो साल पहले बनाया था और वो water filter समझ लीजिए बहुत ही अच्छा चला। उसकी अब जाके कैंडल ख़त्म हुई है, तो ये कैंडल मैंने मंगाई है अमेज़ॉन से और जो है मैंने कहा चलिए इसका video बनाऊं ताकि आप भी ये Knowledge ले सकें और आपका भी फ़ायदा हो सके। सबसे पहले इसको खोलते हैं। पहले तो मैं इसको खोल ही चुका हूँ, लेकिन इसको जो है आपको खोल के मैं दिखा देता हूँ इसके साथ क्या-क्या मिला है। इसके ये फ़िल्टर्स मैंने मंगाए हैं। ये देखिए इसके साथ ये पाइप मिला है, दो मीटर कह रहे थे लेकिन हो सकता है थोड़ा कम हो, डेढ़ मीटर हो। और ये जो है एक बटे चार इंच क्वार्टर इंच का पाइप है। और इसके बाद ये देखिए ये इसमें ये रसीद मिली है। ये ये बहुत ही सस्ता है, ये मतलब सस्ता क्या चार सौ रुपये के तीन आए हैं। ये देखिए ये लिखा हुआ है फोर हंड्रेड ओनली और ये चार सौ रुपये, ये Rajendra Singh. तो ये जो है चार सौ रुपये के तीन आए हैं। <clears throat> इनको भी मैंने खोला था और ये देखिए ये जो है खोला था, लेकिन जो है वो उस समय वो video थोड़ा गड़बड़ हो गया। तो ये देखिए इसमें क्या-क्या मिला है ये दिखाते हैं। ये जो है वैसे एक्वा डव कंपनी का है। एक्वा डव कंपनी बहुत ही अच्छी कंपनी है। इसमें तीन फ़िल्टर जो है कौन-कौन से हैं मैं दिखा रहा हूँ आपको। ये देखिए सबसे पहले इसमें जो फ़िल्टर मिला है ये देखिए सेडिमेंट फ़िल्टर। इसकी इनकी देखिए क्वालिटी बहुत ही अच्छी है ये फ़िल्टर की। बाकी इसमें सस्ते भी मिल सकते हैं, दो सौ ढाई सौ रुपये के भी तीन मिलते हैं। लेकिन ये देखिए इन्होंने ये इधर ये भी लगाए हुए ढक्कन ताकि ये जो है इसमें कुछ और ना जाए और देखने में भी इसकी क्वालिटी अच्छी लग रही है। ये है सेडिमेंट फ़िल्टर। और उसके बाद जो है ये देखिए ये है प्री कार्बन फ़िल्टर। ये देखिए इसमें अगर आपको पढ़ रहे होंगे तो प्री कार्बन फ़िल्टर है ये और एक्वा डव कंपनी है। और जो है ये देखिए ये है post carbon filter, post carbon filter है और इसमें भी ये देखिए ढक्कन लगे हुए हैं। तो आज मैं आपको पूरा बताऊंगा कि कैसे ये बनेगा और इसमें क्या है।
एक ये कागज़ भी है, ये देखिए, ये बहुत ही बढ़िया है। इसमें इन्होंने लिखा हुआ है क्वालिटी सर्टिफिकेट। इनको क्वालिटी सर्टिफिकेट कहीं से मिला हुआ है। इनकी क्वालिटी तो खैर अच्छी लग ही रही है सामान की, सस्ते मंगाते तो वो उतने अच्छे न चलते। जो क्वालिटी सर्टिफिकेट इनको कहीं से मिला है, किसी ने दिया होगा, और ये भी अच्छा है। तो ये देखिए इसमें जो है ये सब मिले हैं कनेक्टर्स, छः कनेक्टर मिले हैं ये। अब ये Water Filter के लिए और क्या-क्या चाहिए मैं इसके सामान के बारे में आपको पूरा बताता हूँ। इसको बनाने के लिए देखिए पूरा सामान जो है ये मैंने लिखा हुआ है। अगर आप भी बनाना चाहते हैं तो ये सामान सारा नोट कर लीजिए। तीन फ़िल्टर चाहिए, आप कोई भी मंगा सकते हैं तीन फ़िल्टर, यही तीन हो, सेडिमेंट हो और आपका कार्बन फ़िल्टर हो, प्री और पोस्ट। और उसके बाद जो है ये कूलर मोटर, जो कूलर में जो है वाटर पंप एक लगता है, पानी के अंदर पड़ा रहता है, वो ये है। देखिए ये, ये इसको भी मैं दिखा दूँ आपको। ये देखिए ये है, ये भी मैंने नया ख़रीदा है, पुराना ख़राब हो गया था। तो ये देखिए ये है, ये जो है एक सौ बीस रुपये का मिल गया है और काफ़ी सस्ता है। और इसके साथ इसकी जो है एक ये कनेक्टर मिलता है पाइप लगाने के लिए, ये यहाँ पे यूँ लग जाएगा। और इसमें पाइप कैसे लगेगा वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। इसमें लगाने के लिए जो है ये देखिए ये पाइप है, ये पाइप इसमें लगाया था। ये तो पुरानी मोटर का है, इसको यूँ हम निकाल देंगे, जैसे ये टाइट है यहाँ से निकाल के ये इसमें लग जाएगा। और ये चीज़ देखिए ये कनेक्टर है एक, ये कनेक्टर जो है ये एक तरफ से जो है हाफ इंच का है, एक तरफ से क्वार्टर इंच का है। तो ये इसमें पाइप लगा हुआ है। अब बाकी सामान को देख लेते हैं। इसमें देखिए जो है ये हो गया मोटर हो गई, और उसके बाद ये हो गया देखिए प्लाई। प्लाई का एक टुकड़ा चाहिए, एक फीट बाई दो फीट हो या इसके अगल बगल हो, और प्लाई ज़्यादा मोटी ना हो, आधा इंच हो या उससे कम हो। और क्लैंप चाहिए फ़िल्टर को लगाने के लिए। ये जो है प्लाई पे कैसे लगेंगे, ऐसा एक, ये तो एक्स टाइप का क्लैंप है, एक सी टाइप का आता है, नीचे से प्लेन होता है, ये नहीं होता। और उसमें जो है दो नट लगा के प्लाई पे टाइट कर दिए जाते हैं यूँ। तो वो सी टाइप के क्लैंप चाहिए छः, ये देखें ये सी टाइप के छः पीस ये क्लैंप चाहिए। और उसके बाद जो है एक बटे चार इंच का पाइप चाहिए चार मीटर, ये वाला ये पाइप जो है जैसे ये इसके साथ आया है तो चार मीटर ये चाहिए। कनेक्टर छः पीस चाहिए डबल पुश वाले, ये देखिए ये छः पीस जो है इसके साथ ही मिल गए हैं। और हाफ टू क्वार्टर कनेक्टर चाहिए ये मोटर के लिए, इधर जो है ये क्वार्टर है, इधर हाफ है, ये ये जो है ये आपका हाफ टू क्वार्टर कनेक्टर है, एक पीस ये चाहिए। और इसके लिए जो है ये दो या तीन इंच लंबा पाइप, पाइप का टुकड़ा, ये जो घर में होता है पाइप, ये जो है आधा इंच का इतना सा टुकड़ा, ये आप उसी में से काट लीजिएगा ये। और उसके बाद जो है दो या तीन इंच लंबा पाइप का टुकड़ा ये हो गया। नट बोल्ट चाहिए जो इसको जो है क्लैंपों को प्लाई के ऊपर टाइट करेंगे, उसके लिए नट बोल्ट।
उसके बाद तार और दो पिन का प्लग टॉप। ये मोटर को आप जो है, ये तो पानी में पड़ी रहेगी, यहाँ पे थोड़ी तार लगा लीजिएगा, जितना आपका दूर सॉकेट लगा हो उसके आगे टू पिन का प्लग टॉप चाहिए। और उसके बाद टेफ्लॉन टेप चाहिए। टेफ्लॉन टेप जो होता है वो आपका जो है समझ लीजिए, यहाँ इसमें तो नहीं लगता, लेकिन वो लगेगा आपका, जैसे यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे टेफ्लॉन टेप लपेट के अगर ढीला है तो इसमें आप टाइट कर सकते हैं। टेफ्लॉन टेप लगा होगा तो ये अच्छी तरह टाइट होके उसमें जाएगा। एक टेफ्लॉन टेप चाहिए और कनेक्टर लॉक चाहिए। कनेक्टर लॉक ये होता है, ये देखिए नीले रंग का ये लगा हुआ है, इसको हम ये खींचेंगे ये तो निकल आता है, और ये निकल आएगा तो फिर पाइप भी निकल आएगा। इसको जब दबाएंगे यूँ, इसको दबा के नीचे पाइप को यूँ खींचेंगे, पाइप निकल आया। और अगर यूँ जैसे इसको दबा दिया, अब खींचेंगे तो अब नहीं निकलेगा क्योंकि ये चीज़ बाहर आ गई है। और यहाँ पे लॉक लगा हो तो फिर पाइप नहीं निकलेगा। पाइप को जब भी निकालना हो तो इस चीज़ को, ये जो चीज़ है इसको ऐसे आप दबाइए और यूँ खींच लीजिए, पाइप आ जाएगा। तो ये लॉक भी जो है, ये लॉक चाहिए, ये लॉक छः सात पीस दस पीस ले लीजिएगा। तो इतना सारा सामान चाहिए। सारा सामान मिला के करीब सात सौ रुपये का है। सात सौ रुपये में आपका जो है बढ़िया फ़िल्टर बन जाएगा। इसकी लाइफ कम से कम जो है समझ लीजिए एक साल से लेकर दो साल तक होती है। ये अच्छे वाले हैं तो ये डेढ़ दो साल तो चल ही जाएंगे। अब इसका मैं दिखाता हूँ आपको सर्किट डायग्राम कि ये कैसे बनेगा। ये देखिए, ये सर्किट डायग्राम है water filter for home cheap and best. इसमें ये देखिए, ये सेडिमेंट फ़िल्टर है, ये प्री कार्बन और ये पोस्ट कार्बन। इसके लिए आपको दो पानी के बर्तन चाहिए होंगे, चाहे टंकी हो चाहे कुछ भी हो, दो है, एक ये एक ये है। इसमें आप मोटर को अंदर पानी भर के उसमें रख दीजिएगा और मोटर में जो है, मोटर से जो पाइप निकलेगा ये वाला ऐसे, ये जो है, ये देखिए, ये इसमें जो लगा था ना, जैसे ये इसके ऊपर ये लग जाएगा यहाँ पे, और इधर जो है ये निकाल के ये लग जाएगा ऐसे। तो ये मोटर में जो है ऐसे लग जाएगा इधर। इसको अगर खींच के निकाला जाए तो ये निकाल के ये लग जाएगा। अब मोटर से जो ये जो है पाइप जाएगा, ये सीधा जाएगा सेडिमेंट फ़िल्टर में। सेडिमेंट फ़िल्टर में कैसे जाएगा ये भी मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, आप जब भी इसमें कनेक्शन करने लगें तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें। ये देखिए, जो एरो बना हुआ है, ये एरो का ध्यान रखें। इसका मतलब है कि पानी इधर ये इनपुट है और ये आउटपुट है, तो ये यूँ लगाना है। देखिए सर्किट के हिसाब से ये यूँ लगेगा कि ये दिखा रहा कि पानी इधर से इधर से पानी यूँ जाएगा, तो इधर ये मोटर लग गई और इधर ये आउटपुट हो गया। इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिएगा, हर एक फ़िल्टर में ये एरो ही बताता है कि इस फ़िल्टर में पानी का डायरेक्शन कैसे होगा, तो इसको देख के आप यूँ लगा लीजिएगा। सबसे पहले ये सेडिमेंट फ़िल्टर लगेगा, इधर से इनपुट से पानी गया, आउटपुट से निकला। उसके बाद ये प्री कार्बन फ़िल्टर लगेगा, ये जो दिखाया था मैंने, ये देखिए ये प्री कार्बन फ़िल्टर है, इसमें भी ऐसे ये देखिए एरो बना है, इसका ध्यान रखना है, यूँ लगेगा, इधर से पानी जाएगा, इधर निकल जाएगा।
यहाँ से सेडिमेंट फ़िल्टर से जो निकलेगा वो प्री कार्बन में जाएगा और प्री कार्बन से निकल के फिर ये देखिए पोस्ट कार्बन में आएगा। पोस्ट कार्बन वाला ये था, इसमें भी ये एरो बना हुआ, ये देखिए जो एरो बना है इसमें, इसमें ये बता रहा है कि पानी क्यों जाएगा, इधर से जाएगा, ये इनपुट हो गया, ये इनपुट है, पानी यूँ जाएगा, ये एरो बना है, इधर निकल जाएगा, ये आउटपुट हो गया। ये चीज़ें ऐसे निकाल के इसको अगर ये लगा हो आपके उसमें तो ये लगा के निकाल के ये इसमें यूँ लग जाएंगे और इसके जो है कनेक्शन हो जाएंगे। और इसको लगाना है क्लैंपों पे, पहले आपको क्लैंप पे वो लगाना है। तो इधर से ये देखिए सेडिमेंटल फ़िल्टर में गया है, फिर इधर ये प्री कार्बन में गया, इधर से निकला, ये पोस्ट कार्बन गया, और यहाँ से ये जो है आपका टंकी में किसी में आप ये पानी भर लीजिए, ये बहुत ही अच्छा पानी होगा। जो यहाँ से पानी निकलेगा वो गंदा, और अगर रंगीन भी होगा तो इधर आपको साफ़ और अच्छा पानी मिलेगा। ये चीज़ जो मैं बता रहा हूँ आपको, इसको आरओ मत समझिएगा, ये जो है Water Filter है, केवल Water Filter है, Cheap & best. सात सौ रुपये में ये पूरा तैयार हो जाता है। और अगर आरओ में आरओ बनाना हो तो उसमें देखिए मेम्ब्रेन फ़िल्टर भी लगता है, इसके साथ फिर बूस्टर पंप होता है वो लगता है, यूवी लैंप लगता है, एसएमपीएस सप्लाई होती है इसमें भी लगती है यूवी लैंप में, और इसमें भी बूस्टर पंप में भी एसएमपीएस से ही ये चलता है बूस्टर पंप, तो ये भी लगेगा यूवी लैंप। और मिनरल कॉटेज, मिनरल कॉटेज एक लगती है लास्ट में। तो उसमें ये होता है कि ये पोस्ट फ़िल्टर से जो है पोस्ट कार्बन से पानी ये निकल के इसमें मेम्ब्रेन में जाता है, मेम्ब्रेन में ये जो है मेम्ब्रेन में मोटर के थ्रू जाता है, मोटर मेम्ब्रेन में इसको पानी को फेंकती है बहुत प्रेशर से, और मेम्ब्रेन से निकल के यूवी लैंप में जाता है, यूवी लैंप से निकल के जो है मिनरल कॉटेज में जाता है, उसके बाद इधर आता है। तो उसमें काफ़ी खर्चा हो जाएगा, वो काफ़ी महंगा पड़ेगा, क्योंकि ये दोनों चीज़ें मोटर और ये मिल के ही ये डेढ़ हज़ार की ये हो जाएंगी, फिर ये छः सात सौ का ये है, फिर ये है। आप चाहें तो इसमें ये मिनरल कॉटेज एक इसके आगे यहाँ पे लगा सकते हैं। मिनरल कॉटेज जो है दो तीन सौ रुपये की मिलती है, वो यहाँ पे लग सकता है। ये तीन से भी आपका काम बहुत अच्छा चलेगा। तो इधर जो गंदा पानी होगा वो आपको इन तीन फ़िल्टर से साफ़ होके एकदम यहाँ पे बढ़िया पानी पीने लायक मिलेगा, जो बहुत ही साफ़ होगा। ये सारा सामान आप जो है ऑनलाइन से भी मंगवा सकते हैं, या फिर फ़िल्टर और ये सब जो है पाइप वाइप सब ऑनलाइन से मंगवा लीजिए। और वो जो प्लाई का टुकड़ा है और जो नट बोल्ट वगैरह हैं वो आप अपने एरिए के कहीं भी आप जो है किसी कारपेंटर से ले लीजिए, या जो है कारपेंटर वाली दुकानें होती हैं वहाँ से ले लीजिए। और मोटर वोटर तो आपको जो है वो इलेक्ट्रिक वाली शॉप से मिल जाएगी ये सब। तो ये सब कुछ मिल जाएगा आपको जो है सात सौ के अंदर ही हो जाएगा, सात सौ रुपये करीब। थोड़ी सी पहली बार मेहनत पड़ पड़ेगी बनाने में, छेद वेद करने पड़ेंगे, इनको लगाना पड़ेगा। और उसके बाद जो है दूसरी बार जब रिप्लेस करना होगा तो पाइप इधर से निकालिए, इधर से निकालिए, दूसरा लगा के उसमें पाइप लगा दीजिए, फिर रिपेयर करने में कोई दिक्कत नहीं होती। वो जो है दस मिनट का काम है ये मंगवा के, और आपका जो है ये डेढ़ साल आराम से चलते हैं। तो ये जो है बहुत ही सस्ता और अच्छा पड़ेगा, क्योंकि बाज़ार वाले जो होते हैं वो दो ढाई हज़ार के फ़िल्टर मिलते हैं, उनमें ऐसी क्वालिटी नहीं मिल पाती।
तो आप जो है इसको ज़रूर बनाइए और आप जो है अच्छा और स्वच्छ पानी पीजिए। और आरओ अगर आपने ख़रीदना है तो बने बनाए आरओ बहुत मिलते हैं, वो आप ख़रीद सकते हैं, बहुत महंगे पड़ते हैं और उसकी जो है रिपेयरिंग जो करते हैं, आके बनाते हैं, वो भी अच्छा खासा बिल बना देते हैं। प्लाई पे कैसे लगेगा क्लैंप ये मैं बता देता हूँ। जैसे वो सी वाले क्लैंप आप मंगाएंगे तो वो इतना इतना ही होता है, ये नीचे का हिस्सा नहीं होता, इतना इतना प्लेन होता है, ऊपर में ये फंसता है और उसमें जो है नीचे दो छेद होते हैं लगाने के लिए, तो वो इतना इतना प्लेन होता है। ये ऐसे आप जैसे प्लाई है उसमें दो छेद कर लीजिए, उनको मिला के यूँ रख के, तो जहाँ जहाँ छेद हो वहाँ निशान बना के और उसमें ड्रिल से छेद कर लीजिए और नट बोल्ट से टाइट कर लीजिए। प्लाई के ऊपर ऐसे ये लग जाएगा। ये ये तो एक्स टाइप के हैं ना, ये बड़े वाले के ऊपर जैसे बड़ा लगा है उसके ऊपर जो है छोटे लगाने के लिए, लेकिन वो होता है केवल सी वाले क्लैंप। तो आपको जो है सी वाले छः क्लैंप चाहिए, ये मैंने इसमें लिखा है, और जो है उस ये पूरे लग जाएंगे। और अगर इनके ऊपर कोई लगाना हो तो फिर ये वाले लग जाते हैं। तो आप जो है वो मंगवा के और छेद वेद चाहे किसी कारपेंटर से करवा लीजिएगा, यूँ लग जाएंगे, अगल बगल लगा दीजिएगा, जैसे ये हैं ये सब ऐसे अगल बगल थोड़ा थोड़ा गैप करके यूँ आप लगा दीजिएगा और आपका बढ़िया बनेगा। कनेक्शन आप एक बार फिर देख लीजिए और आप जो है इसका सामान भी आपको मैं एक बार फिर दिखा देता हूँ, आप नोट कर लीजिए। ये कनेक्शन, इसका जो सर्किट और ये है सामान का, आप ये नोट कर लीजिए अगर आपको बनाना हो। और जो है ये समझ लीजिए बहुत ही Cheap & best, घर के लिए बढ़िया है। बाज़ार वाले ख़रीदने से अच्छा आदमी ये बनवा ले, ये खुद बना ले तो बहुत ही अच्छा है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, आराम से बन जाएगा। मैंने बनाया था वो पहले दो साल समझ लीजिए चला, जहाँ वो लगा है वो करीब समझ लीजिए दो साल से ज़्यादा ही चला। अब उसके फ़िल्टर ख़राब हुए, मोटर ख़राब हुई, तो ये मैंने चार सौ के ये और ये एक सौ बीस की मोटर ये मंगा ली है, फिर लगा देंगे, नया हो जाएगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं Rajendra Singh और आप देख रहे थे चैनल Knowledge Aur Gyaan. नमस्कार, जय हिंद।